हे गाइस, आज हम बनाने वाले हैं ढेर सारे ड्राई फ्रूट्स और खजूर से बने energy balls. इसे मैंने बहुत ही कम घी से और बिल्कुल बिना चीनी और बिना गुड़ के बनाया है। तो हम इसे एनर्जी बॉल क्यों कहते हैं? क्योंकि हमने इसके अंदर ड्राई फ्रूट के साथ ढेर सारे सीड्स भी डाले हैं, जो हमें एनर्जी के साथ बॉडी के लिए यूज़फुल न्यूट्रिएंट्स भी देते हैं। बच्चे हो या बड़े, यूजुअली सब लोग सीड्स खाने के लिए बहुत ही नखरे करते हैं, पर इसका टेस्ट काफ़ी हद तक अच्छा है तो सबको ये बहुत ही पसंद आने वाला है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने 250 ग्राम जितना खजूर लिया है। यहाँ पे मैंने जो सॉफ्ट वाला ईरानी खजूर आता है उसको यूज़ किया है। आप आपकी पसंद का कोई भी क्वालिटी का खजूर यूज़ कर सकते हो। तो इसको ऊपर से इस तरह से काट लेंगे और इसके अंदर जो सीड होता है इसे हम निकाल लेंगे ताकि हमें कुकिंग करने में थोड़ी सी आसानी रहे। और इसी तरह से सारे खजूर से हम इस तरह से सीड्स निकाल लेंगे। अब और ज़्यादा कुकिंग को आसान करने के लिए इस खजूर को हम नाइफ़ की मदद से छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। और आपको फ्रेंड्स इसको मिक्सर के जार में बिल्कुल भी चर्न नहीं करना है क्योंकि ये थोड़े से हार्ड होते हैं और काफ़ी बार मैंने एक्सपीरियंस किया है, अगर आप इसको मिक्सर में ग्राइंड करते हो तो मिक्सर बिगड़ जाता है। तो इसको हम नाइफ़ से ही काटेंगे, देखिए बिल्कुल इस तरह से। तो अब हम लड्डू बनाना स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक नॉनस्टिक कढ़ाई के अंदर एक चम्मच जितना घर का शुद्ध घी ले लिया है। यहाँ पे मैंने ड्राई फ्रूट्स लिए हैं। ड्राई फ्रूट्स के अंदर मैंने वन फोर्थ कप जितनी बादाम ली है, वन फोर्थ कप जितनी काजू लिए हैं, वन फोर्थ कप जितनी akhrot ली है और वन फोर्थ कप जितनी kismis ली है। आप आपकी पसंद का कोई भी ड्राई फ्रूट यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। और इसे मैंने ये जो मेजरिंग कप आता है उससे नाप के लिया है। तो पहले हम बादाम, काजू और akhrot को रोस्ट करेंगे। अभी kismis नहीं डालनी है। तो इसे हम मीडियम फ्लेम के ऊपर पाँच मिनट तक अच्छे से रोस्ट करेंगे। तो जैसे जैसे फ्रेंड्स आप ड्राई फ्रूट को रोस्ट करते जाओगे उसके अंदर से उसका खुद का एक एसेंशियल ऑयल निकलेगा, जिससे आप जब भी इसको अच्छे से सेक रहे होगे बहुत ही अच्छी एक फ्लेवर और एक एरोमा आएगी आपको। तो पाँच मिनट के बाद आप देखोगे जो बादाम है वो थोड़ी सी फूल चुकी होगी और काजू थोड़े से गोल्डन हो गए होंगे। तो इसका मतलब है ड्राई फ्रूट हमारे रोस्ट हो चुके हैं। अब इसके अंदर हम kismis डालेंगे और दो से तीन मिनट के लिए इसे मीडियम फ्लेम के ऊपर कुक करेंगे। तो kismis फ्रेंड इसलिए हम बाद में डालते हैं क्योंकि वो बहुत ही जल्दी कुक हो जाती है। इसे थोड़ी सी सिर्फ हमें सॉफ्ट करना है, इसलिए हम इसे बाद में डाल रहे हैं। तो ये सारे ड्राई फ्रूट्स रोस्ट होके रेडी है। इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं और इसे हम थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे।
तो सेम ही पैन के अंदर हम सीड्स भी रोस्ट करेंगे। तो यहाँ पे मैंने वन फोर्थ कप जितने पम्पकिन सीड लिए हैं ग्रीन वाले, और वन फोर्थ कप जितने मैंने सनफ्लावर के सीड्स लिए हैं। तो इसके अलावा भी अगर आप कोई सीड्स डालना चाहो तो यहाँ पे आप तिल का और या फिर आप जो फ्लेक्स सीड्स आते हैं जिसको हम अलसी कहते हैं उसका भी यूज़ कर सकते हो। तो आधा चम्मच जितना घी वापस डालेंगे, इसके अंदर हम सीड्स डाल लेंगे और इसको हम पाँच मिनट के लिए मीडियम गैस फ्लेम के ऊपर कुक करेंगे। तो जैसे जैसे ये कुक होते जाएंगे थोड़े से इसके टेक्सचर में थोड़े से क्रिस्पी भी होते जाएंगे। इसको हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं और इसे ठंडा कर लेंगे। तो इस सेम पैन के अंदर वापस आधा चम्मच घी डालेंगे। यहाँ पे मैंने वन फोर्थ कप जितनी खसखस ली है, आधा कप जितना मैंने यहाँ पे grated coconut लिया है, इसे हम डाल लेंगे और इसे भी हम पाँच मिनट तक मीडियम गैस फ्लेम के ऊपर कुक करेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे घी के अंदर हम नारियल को जैसे अच्छे से रोस्ट करेंगे उसकी भी बहुत ही अच्छी एक एरोमा आती है। आपको खुद ब खुद पता चल जाएगा नारियल अच्छे से रोस्ट हो चुका है। तो इसे भी हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। अच्छे से इसे ठंडा कर लेंगे। पैन को थोड़ा सा हम साफ़ कर लेते हैं क्योंकि अब इसके अंदर हम खजूर रोस्ट करने वाले हैं। तो ये पैन के अंदर हम एक चम्मच जितना घी डालेंगे और हमने जो खजूर काट के रेडी किए थे वो डाल लेंगे। और अब इस खजूर को हमें 10 से 15 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम के ऊपर अच्छे से कुक करना है और आपको इसको हिलाते जाना है और साथ-साथ में इस तरह से थोड़ा सा प्रेस करते जाना है ताकि ये साथ-साथ में थोड़े से सॉफ्ट भी हो जाए। और ये थोड़े से आपको फ्रेंड्स थोड़ी सी दिक्कत देंगे बिकॉज़ ये थोड़े से स्टिकी होते हैं नेचर में। देखिए इकट्ठे हो जाएंगे एंड में और अच्छे से देखिए सॉफ्ट हो चुके हैं। इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं और इस तरह से फैला लेते हैं ताकि ये थोड़े से ठंडे हो जाए। तो तब तक हमारे जो ड्राई फ्रूट्स हैं वो थोड़े से ठंडे हो चुके हैं। अब हम नाइफ़ की मदद से इस तरह से इसे काट लेंगे और इसको बहुत ही बारीक पीस में नहीं काटना है फ्रेंड्स, थोड़े से बड़े-बड़े इसके पीस रहने चाहिए ताकि तब जब आप लड्डू खाएं तब इसकी फ्लेवर और इसका क्रंच बहुत ही अच्छा लगेगा। और इसको बिल्कुल आप फ्रेंड्स मिक्सर में ना डालें, वो बहुत ही बारीक हो जाएगा। तो देखिए इस तरह से इसके छोटे-छोटे पीस आपको बना लेने हैं। तो थोड़ा सा हमारा जो खजूर है वो ठंडा हो चुका है, आप देख सकते हैं अभी भी ये बहुत ही स्टिकी है, बट कोई बात नहीं, इसे हम बोल में ऐड कर लेंगे। सारे ड्राई फ्रूट्स डाल लेंगे।
सारे सीड्स डाल लेंगे, खसखस और ग्रेटेड नारियल को ऐड कर लेंगे। लड्डू को बाइंडिंग देने के लिए यहाँ पे हम शहद का यूज़ करने वाले हैं, तो इसके अंदर हम दो बड़े चम्मच जितना शहद डालेंगे। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, जितनी भी चीज़ें हमने यूज़ की है ये लड्डू बनाने के लिए, सारी हमारे हेल्थ के लिए, हार्ट के लिए, हमारे स्किन के ग्लो के लिए, हेयर के लिए सारी बहुत ही यूज़फुल चीज़ें हैं। बहुत ही न्यूट्रिशियस बनने वाले हैं ये लड्डू। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से सारी चीज़ें बाइंड हो चुकी है। अब थोड़ा सा मिश्रण हम ले लेंगे और मीडियम साइज़ का एक बॉल बना लेंगे। आप आपके हिसाब से छोटे बड़े किसी भी टाइप का बॉल आप बना सकते हो। और देखिए फ्रेंड्स, कितना सुंदर लग रहा है। इसके अंदर हमने जो poppy seeds, sunflower seeds use किए हैं, इसके अंदर से काफ़ी सारे कलर्स भी इसके अंदर ऐड हो गए हैं और बहुत ही सुंदर लग रहा है। तुरंत खाने का मन कर रहा है इसको देख के। तो इसी तरह से हम सारे बॉल्स बना के रेडी कर लेंगे। और अगर आप इसे चाहो थोड़ा और एडवांस करना तो मेल्टेड डार्क चॉकलेट के अंदर डिप करके आप इसकी चॉकलेट जैसा भी बना सकते हो, वो भी एक बहुत ही इनोवेटिव चीज़ हो जाएगी। तो इतने ही मिश्रण से तकरीबन तेरह से पंद्रह बॉल बन के रेडी होता है और आप आपके पसंद का कोई भी इसे शेप दे सकते हैं फ्रेंड्स। और अगर आप इसे स्टोर करना चाहो तो आप किसी भी एयर टाइट कंटेनर में इसे रख दीजिए और इसे आप एक महीने के लिए फ्रिज के अंदर आराम से स्टोर कर सकते हो। आप इसे रोज़ एक एक करके खा सकते हो। एक बॉल आपकी पूरी दिन की एनर्जी के लिए बहुत ही इनफ है। तो फ्रेंड्स, ये बहुत ही टेस्टी, बहुत ही हेल्दी और आप देख सकते हो दिखने में भी कितने सुंदर बॉल्स बने हैं। आप इसे घर पे ज़रूर से ट्राई कीजिए और आपके फीडबैक मुझे कमेंट सेक्शन में देना ना भूलें। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। Bye bye.